क्या आपको पता है one million ton pellet production के लिए आपको रॉ मटेरियल क्या क्या चाहिए? अगर आपको पता है क्या क्या रॉ मटेरियल चाहिए तो जो रॉ मटेरियल चाहिए वो कितने अमाउंट में चाहिए, मतलब इसका क्वांटिटी कितना होना चाहिए। इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। एक मिलियन टन पेलेट प्रोडक्शन के लिए आपका जो भी रॉ मटेरियल यूज होता है उस रॉ मटेरियल का अमाउंट क्या रहता है। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। नॉर्मली पेलेट प्रोडक्शन करने के लिए हम लोग को सात चीज़ का ज़रूरत होता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो रहता है वो रहता है आयरन ओर। दूसरा जो चीज़ रहता है ज़रूरत वो रहता है बेंटोनाइट। तीसरा जो चीज़ रहता है वो रहता है पल्वराइज कोल। चौथा जो चीज़ रहता है वो रहता है हैवी ऑयल या तो एलडीओ। पांचवा जो चीज़ रहता है वो रहता है पावर या तो इलेक्ट्रिसिटी। और छठा जो चीज़ रहता है वो रहता है वाटर। और लास्ट और आखिरी चीज़ जो आपको ज़रूरत होता है वो होता है रिसाइकल्ड वाटर। तो one million ton pellet production के लिए हम लोग को ये सब चीज़ कितने कितने अमाउंट में चाहिए। Normally one million ton pellet production के लिए हम लोग को जो आयरन ओर चाहिए उसका क्वांटिटी रहता है one point zero five megaton. आप लोग सोच रहे हो एक मेगाटन पेलेट प्रोडक्शन के लिए एक मेगाटन से ज़्यादा आयरन ओर क्यों जरूरत पड़ता है? क्योंकि जब प्रोडक्शन होता है उसमें कुछ मेटल आपका वेस्ट हो जाता है और कुछ मेटल रिसाइकल भी होता है, इसलिए एक मेगाटन पेलेट प्रोडक्शन के लिए जो आपको आयरन ओर चाहिए वो रहता है one point zero five megaton. उसके बाद one million ton pellet production के लिए आपको जो बेंटोनाइट चाहिए वो रहता है बारह से पंद्रह के जी। उसके बाद आपका जो पल्वराइज कोल रहता है वो आपको रिक्वायर रहता है थर्टी से लेकर thirty five K G. One million ton pellet production के लिए जो आपको हैवी ऑयल चाहिए वो लगभग चाहिए सोलह से लेकर अठारह लीटर। आपको one million ton pellet production के लिए जो इलेक्ट्रिसिटी चाहिए वो लगभग चाहिए फिफ्टी एट से लेकर सिक्सटी किलोवाट आवर। उसके बाद आपको जो वाटर चाहिए वो वाटर रहता है लगभग point zero one metre cube. और आपको जो रिसाइकल वाटर चाहिए वो रहता है लगभग थ्री पॉइंट फाइव मीटर क्यूब। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने जाना one million ton pellet production के लिए आपको जो इनपुट चाहिए वो सब इनपुट का क्वांटिटी कितना कितना रहना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा ही पसंद आया या तो आपने इस वीडियो से कुछ भी नहीं सीखा है तो मेरे चैनल को लाइक और इस वीडियो को Subscribe करने के लिए मत भूलिए, क्योंकि आपके Subscribe से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है जिससे मैं और भी ज़्यादा रिसर्च करता हूँ और आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहता हूँ। तो मेरे चैनल को Subscribe करने के साथ साथ मेरे वीडियो को शेयर करने के लिए मत भूलिए।